नमस्कार दोस्तों, हमारी दुनिया रहस्यों से भरी हुई है, हर दिन हमारे सामने कुछ ऐसे द्रश्य आ जाते हैं, जिससे पहली नजर में देखने पर हमें यकिन नहीं होता बता दे कि यू तो प्रत्वी पर ज्वाला मुखी बहुत है, लेकिन क्या आपने कभी ऐसे वॉलकेनों के बारे में सुना है, जो नीले रंग का लावा उगलता है आपको जानकर हिरानी होगी कि इंडोनेशिया में एक एसा ज्वाला मुखी है, जिसका लावा नीले रंग का बहता है पता दे इंडोनेशिया के वनियू वांगी में इस्थित कावा इजन ज्वाला मुखी अपने आप में दुनिया का सबसे अनोखा वॉलकेनों है किसी साइंस फिक्षन मूवी की तरह दिखने वाला ये ज्वाला मुखी सालों से साइंटिस्ट के लिए रिसर्च का विशाय रहा है रिपोर्ट के मुताबिक पेरिस इस्थित फोटोग्राफर ओलिवियर पिछले कई सालों से इस ज्वाला मुखी पर डॉक्यूमेंटरी बना रहे हैं उन्होंने बताया कि ज्वाला मुखी से निकलती हुई नीली रोशनी लावा नहीं है वास्तों में ये सल्फियूरिक गेसों के जलने से उत्पन्न होने वाली रोशनी है जो वायू मंडल में ऑक्सिजन के संपर्क में आते ही नीली आग की तरह दिखाई देता है ये आग इतनी खतरनाक है कि किसी भी वस्तु को जलाने की शमता रखती है इसे में जब कुछ गेसे तरल सल्फर के रूप में ज्वाला मुखी से निकलती है तो जलने की वज़े से वो नीले रंग की दिखाई देती है बता दे कि काफा एजन ज्वाला मुखी को ब्लू फायर क्रेटर के नाम से भी जाना जाता है इसका नीले रंग का लावा खास दोर पर रात की समय देखा जा सकता है दरसल ये ज्वाला मुखी हमारे ग्रह के बाकी और ज्वाला मुखियों से जरा हटके है यही वज़ा है कि लोग दूर दूर से इसे दिखने आते हैं और अब ये परियाटक स्थल भी बन गया है हाला कि ज्वाला मुखी तक जाना इतना आसान नहीं है क्योंकि यहां बहुत खत्रा है लेकिन खत्रा होने के बावजुद भी लोग यहां आते हैं और इस अनोके ज्वाला मुखी की तस्वीरे लेते हैं